Hello Friends, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Annu miss में। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज का सेशन। और जैसा कि हम लोग जो है इस समय संधि पढ़ रहे हैं और संधि में हम लोगों ने swar sandhi कंप्लीट कर लिया है, vyanjan sandhi के कुछ नियम भी पढ़ लिए हैं। अभी vyanjan sandhi में कुछ और नियम बचता है जिसे आज के इस video में हम लोग कंप्लीट करेंगे। तो आज इस video में vyanjan sandhi जो है कंप्लीट हो जाएगी। देखिए vyanjan sandhi में चार नियम हम लोगों ने पढ़ लिया है पिछली video में। अभी तक आपने वीडियो नहीं देखा है तो प्लीज़ जा करके जो है वो वीडियो जरूर देखें। चलिए अगले अगर हम नियम की बात करें नंबर फाइव की, तो vyanjan sandhi का अगला नियम है कि ang ka niyam। अब ang ka niyam क्या कहता है, तो देखिए जहां पर भी अनुस्वार रहता है, यानी कि जब हम लोग sandhi vichhed करते हैं तो जो अनुस्वार रहता है, जो अंग रहता है, वो म में बदल जाता है। कैसे, उदाहरण से हम समझते हैं। देखिए यहाँ पर दिया हुआ है sanyog, एक उदाहरण है sanyog। जब इसका हम लोग sandhi vichhed करेंगे तो इसका sandhi vichhed हो जाएगा सम धन योग। देखिए यहाँ पर ये है अनुस्वार, ठीक है, यानी कि ang की मात्रा इसको जो है कह, कहते हैं। तो ये है अनुस्वार। इसे जब हम लोग इसका sandhi vichhed करेंगे तो ये जो अनुस्वार है ये म में बदल जाएगा, यानी कि ये जो ang है ये म में बदल जाएगा। कब? जब इसका sandhi vichhed होगा तब। और अगर sandhi vichhed दे दे रहा है एग्जाम में डायरेक्ट ऐसे और पूछ रहा है कि इसका जो है संधि क्या होगा, तो इसमें जो है वैसे ही हम लोग पहचान लेंगे कि ये vyanjan sandhi है। कैसे? क्योंकि एक तरफ व्यंजन है और एक तरफ स्वर है, तो स्वर और व्यंजन का जब मेल होता है तो vyanjan sandhi होती है। और जब इसका हम लोग संधि करेंगे तो ये म जो है अब ये अनुस्वार में बदल जाएगा, क्योंकि जो इसका मेन शब्द था उसमें अनुस्वार ही था, तो जब ये टूटा है तो अनुस्वार म में बदल गया है। तो वही चीज़ है यहाँ पर sanyog का जो है जब sandhi vichhed करेंगे तो ये होगा समधन योग। वैसे ही sanyasi, sanyasi का sandhi vichhed हो जाएगा सम धन न्यासी। यहाँ पर एक चीज देखिएगा, sanyasi का शुद्ध वर्तनी में भी बहुत बच्चे गलत करते हैं। sanyasi कैसे लिखा जाएगा, तो sanyasi में सौ में ऊपर अनुस्वार भी रहेगा और प्लस साथ ही साथ आधा नौ भी रहेगा, ठीक है। तो ये चीज भी ध्यान दीजिएगा। तो इस तरीके से ये जो अनुस्वार है ये म में बदल गया और यहाँ से जो न्यासी शब्द जुड़ रहा है ये यहाँ पर हो गया, ठीक है। ऐसे ही sansay, sansay का sandhi vichhed होगा सम धन और बच रहा है हमारा सय। samvidhan का क्या हो जाएगा, सम धन विधान, ठीक है। वैसे ही संपूर्ण, संपूर्ण का हो जाएगा अनुस्वार जो है म में बदल जाएगा, तो ये हो जाएगा सम प्लस पूर्ण, संपूर्ण। संचय का हो जाएगा सम धन चय, ठीक है। परंतु, परंतु का जब हम लोग अब sandhi vichhed करेंगे तो अब ऐसा नहीं कि केवल शुरू के वर्ड में ही जो है अगर अनुस्वार रहेगा तो वो म में बदलेगा, ऐसा नहीं है। देखिए यहाँ पर परंतु में र पर जो है अनुस्वार दिया हुआ है, तो अब इसका जब हम लोग संधि करेंगे तो ये हो जाएगा परम धन तु, ठीक है, तो परंतु का sandhi vichhed होगा परम धन तु। ठीक है, इसी तरीके एक और शब्द आता है सम्मान। अगर हम बात करें सम्मान, ऐसे लिखते हैं तो ऐसा नहीं कि अनुस्वार नहीं है तो भी इसका कुछ और हो जाएगा, नहीं, इसका भी जो है वैसे ही होगा। या ये जो म है जब इसका उच्चारण करेंगे तो सम, इसमें भी जो है म का उच्चारण आ रहा है, तो ये जो हो जाएगा इसका sandhi vichhed सम धन मान। ठीक है, ये म जो है आधा है, यहाँ पर भी आप देख रहे हैं आधा है। या तो अगर इसको आधा म न लिख करके अगर अनुस्वार रहता तो अनुस्वार को हम लोग म में बदल देते, तो वही चीज़ है, इसका भी जो है यही होगा कि सम धन मान। एक और चीज़ पूछता है जिसमें ज़्यादा कंफ्यूजन होता है, संधि। देखिए अगर ऐसे पूछे संधि का जो है sandhi vichhed क्या होगा, तो इसमें भी अनुस्वार है तो सम धन धी हो जाएगा। ठीक है, या तो अगर यहाँ पर अनुस्वार ना दे करके यहाँ पर न भी दे सकता है, जैसे संधि को ऐसे भी लिखा जाता है, ऐसे भी लिख सकते हैं, तो इसका भी अब वैसे ही होगा। जब इसका sandhi vichhed करेंगे तो हो जाएगा सम धन धी। ठीक है, क्योंकि यही न अगर हटेगा तो ये न अनुस्वार में बदल जाता है, अनुस्वार लगा करके हम लोग लिखते हैं और अनुस्वार यहाँ पर न दे करके यहाँ पर न दे दिया है, पंचमाक्षर दे दिया है, तो बात वही हो गई। इसका sandhi vichhed करेंगे तो समधन धी हो जाएगा। क्लियर। तो अंग का नियम हम लोगों ने देखा। उसके बाद अगले नियम की अगर हम बात करें नंबर सिक्स की, तो इसमें है कि जो हमारा murdhanya स रहेगा, ये murdhanya स जो है वो dantya स में बदल जाएगा। कैसे? उदाहरण देखिए visham. अब यहाँ पर आप देख रहे हैं कि dantya स आया हुआ है, तो इसका मतलब ये है कि ये स जो है इसी स का जो है परिवर्तित रूप है। तो जब इसका sandhi vichhed होगा तो sandhi vichhed में ये स dantya स में बदल जाएगा और यही स जो है जब इसका संधि होता है तो ये स जो है इस स में यानी कि तालवी murdhanya स में परिवर्तित हो जाता है। तो देखिए इसका sandhi vichhed करेंगे तो ये हो जाएगा वी धन, अब ये जो स है इस dantya स में बदल जाएगा तो ये स और ये म, वी धन सम हो जाएगा। वैसे ही vishad का हो जाएगा वी धन साद। निषेध का क्या हो जाएगा, यहाँ पर आप देख रहे हैं वही स है, तो ये हो जाएगा नि धन सेध। सुसुप्त का क्या हो जाएगा, यहाँ पर हो जाएगा सु धन सुप्त। परिषद का हो जाएगा परि धन सद। सुषमा, सुषमा का क्या हो जाएगा, सु धन समा। तो इस प्रकार से जहाँ पर भी जो है murdhanya स आएगा, इसका मतलब कि जब उसका sandhi vichhed करेंगे तो वो जो है dantya स में परिवर्तित हो जाएगा। या फिर अगर ये दे दे रहा है एग्जाम में और इसका पूछेगा कि जो है शब्द क्या बनेगा और या फिर जो है कौन सा जो है हमारा संधि होगा इसमें, तो अगर आप जो है sandhi vichhed जानते हैं, शब्द का शब्द जानते हैं, तो sandhi vichhed, संधि तो वैसे ही जो है हम लोग पहचान लेंगे कि कौन सी संधि है। तो यहाँ पर हम लोगों ने छह नियम देखा, अभी दो नियम और बचते हैं जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, तो उसे भी हम लोग देख लेते हैं।
देखिए अगले नियम की अगर हम बात करें तो नंबर सेवन है कि च छ का नियम। च छ का नियम क्या कहता है, इसमें क्या होता है कि च जो होता है वो आधा होता है और छ जो होता है ये पूरा होता है। तो जब इस प्रकार के शब्दों का हम लोग sandhi vichhed करते हैं जिसमें जिसके बीच में आधा च और पूरा छ आता है, तो ऐसे में जो आधा च होता है उसका विलोप हो जाता है और उसके बाद जो शब्द बचता है उसका sandhi vichhed हो जाता है। जैसे उदाहरण से समझते हैं, देखिए parichhed एक शब्द है, जब इसका sandhi vichhed करेंगे तो ये हो जाएगा परि धन, यहाँ से च का जो है अब विलोप हो जाएगा, इसको हम लोग यहाँ से बिल्कुल हटा देंगे, ये हट जाएगा। उसके बाद जो शब्द बचेगा उसको हम लोग यहाँ पर लिख देंगे, यानी कि इसका sandhi vichhed हो जाएगा परिधन छेद। ठीक है, ऐसे ही अनुच्छेद है तो इसका हो जाएगा अनुधन छेद, च का विलोप हो गया। swachhand का हो जाएगा स्व धन छंद, वैसे ही vichhed का हो जाएगा वी धन छेद। ठीक है, चलिए एक और चीज इसी में देखिए, इसी का एक apawad है, ये apawad स्वरूप इसे आप मान सकते हैं कि च छ के नियम में ही जो है कभी-कभी जो च होता है ये च जो है त में परिवर्तित हो जाता है और जो छ है ये तालवी श में परिवर्तित हो जाता है। अब ऐसा कब होता है, कब हम लोग पहचानेंगे कि च छ जो है, च छ में च का कब लोप होगा और च छ में कब च जो है त में बदल जाएगा और छ जो है वो श में बदल जाएगा। देखिए सबसे पहले अगर हम उदाहरण की बात करें तो उच्छ्वास, यहाँ पर एक उदाहरण है उच्छ्वास। जब इसका हम लोग sandhi vichhed करेंगे तो ये हो जाएगा च जो है त में बदल जाएगा तो ये हो जाएगा उत धन छ्वास, तो छ जो है ये स में बदल जाएगा, तो छ यहाँ पर आधा है तो आधा श में बदलेगा, तो ये हो जाएगा आधा स तालवी श और वास, ये हो जाएगा उत धन श्वास। वैसे ही सच्छास्त्र, तो अब इसका होगा छ, च जो है वो त में बदल जाएगा तो सत धन छ जो है श में बदल जाएगा, तो ये जो है शास्त्र नहीं होगा शास्त्र हो जाएगा। ठीक है, सत धन शास्त्र। ऐसे ही तच्छिव, तच्छिव का हो जाएगा तत् धन शिव। उच्छृंखल, उच्छृंखल का हो जाएगा उत धन छ जो है श में बदल जाएगा और री और, और इसमें जो है र भी शामिल है, तो जो है स और र मिल करके श्र बनाता है। ठीक है, तो ये हो जाएगा ऐसे श्रृंखल। ठीक है, देखिए अब यहाँ पर एक चीज़ ध्यान दीजिएगा कि कब हम लोग पहचानेंगे कि कब जो है च का विलोप होगा और कब च जो है त में बदलेगा। तो आप जो है इसमें ज़्यादा दिमाग लगाने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप प्रैक्टिस किए हैं तो आप जो है जब sandhi vichhed करेंगे तो शब्द को देखते ही आप पहचान जाएंगे। बिल्कुल देसी अंदाज में अगर आप देखेंगे कि हाँ ये चीज़ अच्छा लग रहा है, अच्छा लगने के हिसाब से भी आप जो है सेट कर सकते हैं, लेकिन हाँ प्रैक्टिस आपकी ज़रूरी होनी चाहिए और इसका कोई तरीका नहीं है। आप रटेंगे तो बहुत सारे उदाहरण होते हैं, रट नहीं पाएंगे, याद नहीं हो पाएगा और एग्जाम में गलत हो जाएगा। तो ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करने की कोशिश कीजिए और जो है जब प्रैक्टिस कर लेंगे तो वैसे ही शब्द देखते ही जो है हमें पता लग जाएगा कि नहीं ये इसके साथ सेट नहीं हो रहा है, इसके साथ ये शब्द यहाँ पर होना चाहिए। क्योंकि बहुत सारे ऐसे भी जो है एग्जाम में क्वेश्चन होते हैं जो हमारा माइंड खुद बताता है कि नहीं क्वेश्चन आता है, लेकिन फिर भी हमें लगता है कि नहीं ये ऐसे नहीं ऐसे होना चाहिए, क्योंकि ये इसके साथ सेट नहीं हो रहा है और वो सही हो जाता है। तो देखिए यहाँ पर उत धन श्वास, यहाँ पर अगर हम श्वास की बात करें और सबसे पहले कि जब हम लोग sandhi vichhed करते हैं तो जो शब्द बनता है उन शब्द का कुछ ना कुछ अर्थ होता है। पहली बात तो ये, तो हम लोग को ऐसा ही शब्द बनाना है जिसका कुछ ना कुछ अर्थ हो। तो अगर हम यहाँ पर श्वास की बात करें, उच्च जो है ऊ धन श्वास, मान लीजिए च को जो है हम ये नियम नहीं ये नियम लगा रहे हैं, हमें ये नियम नहीं पता है, तो हम लोग क्या करेंगे, च का विलोप कर देंगे तो हमारा हो जाएगा ऊ धन श्वास। तो ऊ का भी कोई अर्थ नहीं, छवास का भी कोई अर्थ नहीं, तो ये इसके साथ सेट नहीं हो रहा है, तो इसको हम लोग इस पे करेंगे उत धन श्वास। अब देखिए ये बिल्कुल सेट हो रहा है, इसका कुछ ना कुछ अर्थ है और ये जो है इसका sandhi vichhed यही होगा, ठीक है। अब उसके बाद है सच्छास्त्र, इसका जब हम लोग sandhi vichhed करेंगे तो सधन शास्त्र। अब शास्त्र क्या होता है, स क्या होता है, वैसे ही गलत लग रहा है। जब हम इसका sandhi vichhed करेंगे तो सत और ये हो जाएगा शास्त्र, बिल्कुल सही शब्द यहाँ पर मिल रहा है, शास्त्र का कुछ ना कुछ अर्थ होता है, वैसे ही इसका हो जाएगा, ठीक है। तो इस प्रकार से हम लोग जो है समझ लेंगे, पहचान लेंगे कि किसमें जो है कौन सा नियम लगेगा और कौन सी जो है संधि है। और ज़्यादातर एग्जाम में जो है हमारे ये पूछता है कि इस शब्द में कौन सी संधि है, ठीक है। चलिए लास्ट नियम की अगर हम बात करें, एक और नियम बचता है नंबर आठ, उसे भी देखते हैं। देखिए अगला नियम है और लास्ट नियम है, इसी के साथ हमारा जो vyanjan sandhi है वो कंप्लीट हो जाएगा। नंबर एट है सठा का नियम, यानी कि इसमें जो है जो murdhanya स रहेगा ये आधा रहेगा और जो ठ रहेगा ये पूरा रहेगा। इस नियम में ये होता है कि ये स जो है dantya स में बदल जाता है और ये ठ जो है वो थ में परिवर्तित हो जाता है इस नियम के अंतर्गत। उदाहरण देखते हैं, youdhisther. देखिए जब इसका हम लोग sandhi vichhed करेंगे, यहाँ पर आप बीच में देख रहे हैं कि murdhanya स है और ठ है और murdhanya स आधा है, ठ पूरा है। जब इसका sandhi vichhed होगा तो ये हो जाएगा युधि धन स्थिर। यहाँ पर ये जो स है ये इस स में बदल गया और ये जो ठ है ये थ में बदल गया, तो इस प्रकार से बन गया हमारा स्थिर, ठीक है। इसी तरीके से प्रतिष्ठित का हो जाएगा प्रति धन, स्थित का हो जाएगा स्थित, ठीक है। ये स जो है dantya स में और ठ जो है वो थ में बदल जाता है, क्लियर। तो इसी के साथ फ्रेंड्स हमारा जो vyanjan sandhi है वो कंप्लीट होता है और हम लोगों ने vyanjan sandhi में कुल जो है आठ नियम देखे और जो कि हमारे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है, वही सारे नियम हम लोगों ने पढ़े, कुछ फालतू नियम हम लोगों ने नहीं पढ़ा। वैसे तो vyanjan sandhi में बहुत सारे नियम होते हैं, पर एग्जाम में अगर क्वेश्चन बनता है संधि से तो इन्हीं नियमों के अंदर अंदर जो है हमारे क्वेश्चन बन जाएंगे।
और ज़्यादातर एक चीज़ और ध्यान दीजिएगा कि संधि जब आप पढ़िएगा तो ज़्यादा फोकस जो है आप swar sandhi पे दीजिएगा, क्योंकि होता क्या है कि एग्जाम में जो संधि के क्वेश्चन बनने का जो रेशियो होता है वो सत्तर परसेंट लगभग जो है आपके swar sandhi से क्वेश्चन बनता है और पंद्रह परसेंट जो है आपका vyanjan sandhi से बन जाता है और पंद्रह परसेंट चांस जो है आपका विसर्ग संधि से होता है। तो ज़्यादा से ज़्यादा जो चांसेस बनता है वो swar sandhi से ही होता है। swar sandhi के जो पांच नियम होते हैं, पांच swar sandhi के जो पांच भेद होते हैं, उन्हीं में से जो है हमारे क्वेश्चन बनते हैं। अगर उसके अलावा कोई क्वेश्चन बनाना है, एक दो क्वेश्चन डालना है, तो या तो व्यंजन से पूछ देगा या तो एक जो है विसर्ग से पूछ देगा। तो जो है ज़्यादा से ज़्यादा आपका फोकस होना चाहिए swar sandhi पे। swar sandhi आपका बिल्कुल तैयार होना चाहिए और उसके बाद जो है आपका vyanjan sandhi और विसर्ग संधि भी आप पढ़ सकते हैं। तो आज की इस video में बस इतना ही। वीडियो आपको कैसा लगा अपना फीडबैक हमें कमेंट में ज़रूर दीजिए, क्योंकि फ्रेंड्स आपके फीडबैक से हमें पता लगता है कि कहाँ पर क्या प्रॉब्लम है, क्या दिक्कत है, उसके अकॉर्डिंग जो है और भी बेहतर करने की कोशिश किया जाता है और भी जो है कंटेंट आपको देने की कोशिश किया जाता है। अगर आपकी कोई डिमांड है, अगर आपको कहीं पर कुछ समझ नहीं आ रहा है, कोई भी प्रॉब्लम हो, कोई भी दिक्कत हो, तो आप हमें कमेंट में बता सकते हैं। और अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज़ फ्रेंड्स वीडियो को लाइक कर दीजिए और साथ ही साथ अपने फ्रेंड में शेयर भी कर दीजिए। और अगर आपको चैनल पसंद आए तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। और अगर आप टेट का एग्जाम देने वाले हैं, सुपर टेट का एग्जाम देने वाले हैं, तो ये चैनल तो आप जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस चैनल पर हिंदी जो है आपको बिल्कुल फ्री में, मैथ भी जो है आपको बिल्कुल फ्री में जो है बताई जा रही है। तो आप इस चैनल से ज़रूर जुड़े, एक बार ज़रूर इस चैनल को विजिट करें। उसके बाद अगर आपको पसंद आया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलेंगे नए सेशन में विसर्ग संधि के साथ। Thank you.